और कितने गर्व के साथ में कहा था कि मरने वाला तो ये शरीर है, नश्वर देह है, मैं तो वो अमर आत्मा हूँ, चैतन्य हूँ। और इस श्रीमद् भगवत गीता का जो वेदांत का दर्शन है, ज्ञान है, उसका चिंतन करते हुए खुदीराम बोस जी बड़े ही गर्व के साथ में हंसते हुए फांसी के फंदे पर चढ़े थे श्रीमद् भगवत गीता को हाथ में लेकर के। और मैं तो बस यही इच्छा करूंगा कि इस बात को वे दिखाए इस फिल्म में। ओम नारायण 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 नारायण। सब मित्रों को राम राम, सबका स्वागत है दोस्तों। कैसे हैं आप सब दोस्तों? कल 10 अक्टूबर को Zee music company YouTube channel पर Bagha Jatin इस बंगाली फिल्म के ऑफिशियल हिंदी Trailer को रिलीज किया गया। 2 मिनट और 47 सेकंड का कुल मिलाकर ये Trailer है। इसका Bagha Jatin का जब टीजर आया था तब भी मैं इस पर बात करने वाला था, पर मैं क्षमा चाहता हूं, उस समय मैंने इस पर वीडियो नहीं बनाया। पर मैं पर्सनली इस फिल्म को देखने के लिए बहुत बहुत ज़्यादा उत्सुक हूं और ये बहुत प्रसन्नता की बात है कि इस फिल्म को हिंदी में भी साथ में रिलीज़ किया जाने वाला है। इसका जो बंगाली वर्जन है वो 19 अक्टूबर को थिएटर में रिलीज़ होगा और हिंदी वर्जन 20 अक्टूबर को रिलीज़ होने वाला है। देखिए, हर एक फिल्म इंडस्ट्री के लिए कोई एक ऐसी फिल्म होती है जो रिवोल्यूशन सिद्ध होती है उस फिल्म इंडस्ट्री के लिए। और विश्वास करिए, Bagha Jatin ये फिल्म बंगाली फिल्म इंडस्ट्री के लिए एक रिवोल्यूशन, एक क्रांति सिद्ध होगी। और मैं केवल ये बात फिल्म इंडस्ट्री की दृष्टि से नहीं कह रहा, इवन ग्राउंड लेवल पर भी पश्चिम बंगाल के भविष्य को लेकर या युवाओं को लेकर भी ये फिल्म एक रिवोल्यूशन, एक क्रांति सिद्ध होगी, इतना मुझे पूर्ण विश्वास है। और इसके पीछे कई सारे अलग-अलग रीज़न हैं, कारण हैं। देखिए, पश्चिम बंगाल का जो इतिहास है वो बहुत ही ज़्यादा वैभवशाली और समृद्ध ऐसा इतिहास रहा है। महान क्रांतिकारी और संतों की भूमि पश्चिम बंगाल रही है। और आज से कुछ दशक पहले ही पश्चिम बंगाल एक इंडस्ट्रियल हब था, पर लगभग 3 दशकों का जो वामपंथियों का, कम्युनिस्टों का शासन पश्चिम बंगाल में रहा है, उस कारण से वहाँ से जो बड़ी-बड़ी इंडस्ट्रीज थी वे दूर होती गई और एक रक्तरंजित ऐसा इतिहास कम्युनिस्टों का, वामपंथियों का रहा है। और केवल इंडस्ट्रीज दूर हुई ऐसी बात नहीं है, जिस भी क्षेत्र में वामपंथी शासन करते हैं, देखिए उस क्षेत्र में केवल उद्योग धंधे बंद हो जाते हैं, उनके विरुद्ध केवल उद्योगपतियों के विरुद्ध प्रोपेगेंडा स्प्रेड किया जाता है। ये केवल यही बात नहीं है, जो युवा है उन्हें भी कर्तव्यों से दूर करके एक भौतिकवाद की तरफ आगे बढ़ाया जाता है। फिर वो आर्ट एंड लिटरेचर के माध्यम से हो, स्टेज प्लेस के माध्यम से हो, फिल्मों के माध्यम से हो, या एक नैरेटिव ऐसा बनाया जाता है। बस इंडिविजुअल लिबर्टी की बात की जाती है और उसके परिणाम हम देख सकते हैं। हाँ, चाहे वो वोकिज्म हो, रेडिकल जेंडर आइडेंटिटी का एजेंडा हो, ये केवल पश्चिम बंगाल की बात नहीं है, तो सभी जगह की, पूरे विश्व की ही ये एक बहुत बड़ी समस्या है। पर पश्चिम बंगाल में आ, इसका थोड़ा प्रभाव अधिक मात्रा में हमें देखने को मिलता है। और ऑब्वियसली वो वामपंथियों का, कम्युनिस्टों का शासन उसके पीछे एक बहुत बड़ा रीज़न रहा है कि बस भौतिकवाद के पीछे, इंडिविजुअल लिबर्टी के पीछे भागो, परिवार हो, फैमिली सिस्टम हो, इससे इसके विरुद्ध एक तथाकथित विद्रोह को ग्लोरीफाई किया जाता है, अराजकता, अनार्की को ग्लोरीफाई किया जाता है। उसके बहुत भयावह परिणाम उस क्षेत्र पर वामपंथियों के शासन के बाद में देखने को मिलते हैं।
और ये वो फिल्म है Bagha Jatin, मुझे जितना मैं Trailer में देख रहा हूँ, टेक्निकली भी फिल्म वेल मेड लग रही है और जिस प्रकार की राष्ट्र प्रेम की भावना इसमें देखने को मिल रही है, ये फिल्म निश्चित रूप से एक रेवोल्यूशन, एक क्रांति सिद्ध होगी पश्चिम बंगाल में। अब हिंदी वर्जन कितने बड़े स्केल पर रिलीज़ होगा ये तो मैं नहीं कह सकता, क्योंकि ऑलरेडी 20 अक्टूबर को बहुत सारी दूसरी भी फिल्में साथ में रिलीज़ होने वाली है। पर मैं चाहूँगा कि इस फिल्म को भर भर कर सफलता मिले। देखिए ये जो Trailer है ना, उस, उसको देखने के बाद सबसे ज़्यादा प्रसन्नता, सबसे ज़्यादा खुशी मुझे किस सीन में हुई, सीन को देखकर भी पता है, जब मैंने खुदीराम बोस जी को Trailer में देखा। उन्होंने जो कास्टिंग की वो बिल्कुल परफेक्ट लग रही थी। मैंने तो बचपन से मेरे गुरुदेव के सत्संग में अमर बलिदानी खुदीराम बोस जी के जो बलिदान की जो कथा है उसको कई बार मैंने सत्संग में सुना हुआ है कि किस प्रकार से श्रीमद् भगवद गीता को हाथ में लेकर के वे फांसी के फंदे पर चढ़े थे और कितने गर्व के साथ में कहा था कि मरने वाला तो ये शरीर है, नश्वर देह है, मैं तो वो अमर आत्मा हूँ, चैतन्य हूँ। और इस श्रीमद् भगवद गीता का जो वेदांत का दर्शन है, ज्ञान है, उसका चिंतन करते हुए खुदीराम बोस जी बड़े ही गर्व के साथ में हंसते हुए फांसी के फंदे पर चढ़े थे श्रीमद् भगवद गीता को हाथ में लेकर के। और मैं तो बस यही इच्छा करूंगा कि इस बात को वे दिखाए इस फिल्म में कि खुदीराम बोस जी ने अपने हाथ में श्रीमद् भगवद गीता को रखा था फांसी के फंदे पर चढ़ने से पहले। सबसे कम आयु में जो बलिदान देने वाले जितने भी क्रांतिकारी हैं उनमें से खुदीराम बोस जी एक है। और इस बात को मैं फिल्म में देखने के लिए बहुत ज़्यादा उत्सुक हूँ। और Bagha Jatin जी, जतीन्द्रनाथ मुखोपाध्याय उर्फ जतिन मुखर्जी उर्फ Bagha Jatin जी, उनके बारे में मैंने, मैं सच कहता हूँ, मैंने कभी ज़्यादा ज़्यादा क्या, मैं उनके बारे में नहीं जानता हूँ। और ये बहुत दुख की बात है कि हमारे इतने महान क्रांतिकारी, उनके बारे में कभी हमें पढ़ाया नहीं जाता पाठ्य पुस्तकों में। और जैसा कि हम जानते हैं, स्वतंत्रता का पूरा का पूरा श्रेय कुछ दो नामों को स्वतंत्रता के बाद में देने का प्रयास किया गया। पर अभी हम आशा करते हैं कि धीरे धीरे ये परिस्थिति बदले। ऐसी फिल्मों के माध्यम से हमें हमारे महान क्रांतिकारियों के बारे में पता चलता है। बिल्कुल आरआरआर की तरह ये फिल्म भी बंगाली फिल्म इंडस्ट्री के लिए एक रिवोल्यूशन सिद्ध हो, ये हम आशा करते हैं। और बिल्कुल थीम भी हमें सेम दिख रही है, बिल्कुल आरआरआर की ही तरह। जब मैंने इसका टीज़र देखा था, जो सन्यासी के भेष में भी हम तीन पात्रों को देखते हैं, तो मुझे लगा था कि शायद कोई सन्यासी क्रांति का तो इसमें उल्लेख नहीं है, जिस पर एस एस राजामौली जी के मार्गदर्शन में सन्यासी क्रांति पर ऑलरेडी एक फिल्म बन रही है, पर यह फिल्म उस टाइमलाइन में स्थित नहीं है। तो पर फिर भी मैं देखना चाहूँगा कि उसके बारे में इस फिल्म में क्या दिखाया जाता है। जो सन्यासी की वेशभूषा में जो पात्र हमें इसमें देखने को मिल रहे हैं, उनका वे कौन है इसके बारे में मैं जानना चाहता हूँ। खुदीराम बोस जी, जतिन मुखर्जी, इनके इतिहास के बारे में, उनके बलिदान के बारे में, उनके त्याग के बारे में, तपस्या के बारे में भी हमें इस फिल्म के माध्यम से पता चलेगा। और ऐसी फिल्मों को हमें हृदय से सपोर्ट करना चाहिए। बस हम मैं तो यही आशा करूंगा कि इतिहास को वे सही तरीके से प्रस्तुत करें, बिना किसी लाग लपेट के। बाकी आपके आ, मैं जो पश्चिम बंगाल से जो मित्र ये वीडियो देख रहे हैं, मैं उनसे जानना चाहूँगा कि इस फिल्म के मेकर्स के बारे में मैं आप थोड़ा सा मुझे बताइए कि मतलब उनकी विचारधारा क्या है, इसके जो राइटर डायरेक्टर है उनकी विचारधारा क्या है, इसके बारे में मैं थोड़ा सा जानना चाहूँगा, क्योंकि मैं पर्सनली इसके बारे में कुछ भी नहीं जानता। Bagha Jatin की बात करें तो इसकी जो डायरेक्टर है वे Arun Roy है, राइटर सोनावा बोस है और प्रोड्यूसर तो देवदा जो इसमें मुख्य भूमिका में भी है जतिन मुखर्जी जी की, तो वे प्रोड्यूसर भी है, मुख्य भूमिका में भी है। तो मैं बस जो राइटर डायरेक्टर है उनकी विचारधारा के बारे में जानना चाहता हूं, ताकि हमें पता चले कि फिल्म में वे इतिहास को कैसे वे प्रस्तुत करने वाले हैं। क्योंकि देखिए, जो भी ऐतिहासिक हिस्टोरिकल फिल्में होती है या कोई भी फिल्म हो, किसी भी जॉनरा की फिल्म हो, राइटर डायरेक्टर वे किस विचारधारा से, उनकी पॉलिटिकल आइडियोलॉजी क्या है, वे उसी प्रकार से सामाजिक चित्रण करते हैं, उसी प्रकार से पात्रों को भी लिखते हैं। वो थॉट प्रोसेस, उसका प्रभाव ऑब्वियसली उस कंटेंट पर पड़ता ही पड़ता है। तो जिन मित्रों के बाद जिन मित्रों को इसके बारे में पता होगा आप मुझे नीचे कमेंट में अवश्य बताना, ताकि दूसरे भी जो दर्शक ये वीडियो देख रहे होंगे उन्हें भी इसके बारे में पता चले। तो बस 20 अक्टूबर को ये फिल्म थिएटर में रिलीज़ होने वाली है, बहुत सारी फिल्में उस दिन आ रही है। बाकी आप इस फिल्म को देखने के लिए कितने ज़्यादा उत्सुक हैं मुझे आप नीचे कमेंट में अवश्य बताना। ये वीडियो देखने के लिए आप सभी मित्रों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय श्री राम, वंदे मातरम।